कभी कभी आपकी situation की वज़े से आपको लगता है यह जिन्दगी बहुत ही खराब है और इस जिन्दे में कुछ भी नहीं रखा आपके future में क्या होगा इसका आप sense नहीं मनावाते हैं बहुत सारी आपकी problems इकटा आपको घेर लेती हैं आपको मर जाना चाहिए ऐसा आपको लगता है पर जब आप जिन्दगी की तरफ और एक कदम बढ़ाते हैं तो यह easy होता जाता है नेक्स कदम जब आप बढ़ाते हैं तब यह पहले कदम से और भी easy होता है आपकी जो problems होती है वो आ रहती है पर इनकी intensity दिन बढ़ दिन कम होते जाती है इसी एक strong message के साथ आज की movie आती है Hope 2013 की Korean एक drama movie है इसकी IMDb rating 8.3 है और बहुत ही अच्छा एक strong message यह movie देती है यह movie family के बारे में है इसमें जो छोटी लटकी होती है उसके साथ एक हास्ता हो जाता है इसके बाद यह family कैसे cope करते है इसके about ही movie है और इसके बीच में है बहुत सारे messages से movie दे जाती है तो चली है शुरू करते है movie start होती है और हमें एक general store दीता है इसका नाम hope होता है hope के mother और father ने उनके store का नाम hope रखा होता है फिर हमें hope के जो mother और father है इनकी life की एक जहलक दिखती है hope के आज parents teacher meeting होती है तो इसी वज़े से उसके father वहाँ नहीं जा सकते है आज उसकी mother वहाँ जाने वाली होती है और इसके लिए वह ready हो रही होती है hope की mother का नाम हम cream रखेंगे hope के father का नाम के है hope के जो father होते है यानि की के यह factory में काम करते है इनकी financial situation उतनी अच्छे नहीं होती इसी वज़े से इने grocery shop भी चलाना पड़ता है और बहुत सारी काम करना पड़ता है cream फिर parents की meeting में आती है और सब lady parents फिर restaurant में जाते है cream की बहुत याची एक friend भी होती है इसका नाम हम Skylar रखेंगे और ये भी यहाँ होती है तब cream की friend उसे कहती है कि आज तुमें pay करना है ये जो सब lady parents का group होता है तो इसमें वो cream को नहीं लेते थे पर उसकी friend ने इनको माना लिया था इसी वज़े से cream को भी इसमें आप शामिल वो कर रहे है cream के वाज इतने पैसे नहीं होते तो उसे credit card से pay करना पड़ता है ये cream की जो friend है Skylar इसका husband केक के साथ काम करता है वो salary नहीं बढ़ा सकता Skylar cream को देखकर समझ आती है कि cream pregnant है उसे वो बूज भी लेती है cream को चिंता होती है क्योंकि के ने अभी तक notice नहीं किया होता तिन-चार मैने बीच चुके होते है फिर भी उसने उसे कुछ भी नहीं बताया होता के और Walter जोए ये भी अच्छे friends है इनका lunch break जब होता है तो उनकी company में इने chicken वेगरा खाने को मिलता है Walter को ये खाना होता है पर इसे सब के last में खाना पड़ता है जो last piece होता है वो के ले कर जाता है वो फिर खेता है कि मुझे घर में ऐसा कुछ खाने के लिए नहीं मिलता उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है तो के भी इसका मज़ा लेता है और फिर उसे ये piece दे देता है ये दोनों इन दोनों की financial situation बहुत ही same होती है और ये दोनों अच्छा खाना घर पर afford नहीं कर पाते है पर इनकी friendship जो होती है ये बहुत ही सही होती है इसके बात पहली बार हमें Hope दिखती है Hope ने classroom में होती है और अपने friend का वेट कर रही होती है ये जो उसका friend होता है ये वाल्डर और स्कैलर का ही बेटा होता है इसका नाम हम चिंटू रखेंगे चिंटू अपने friend के साथ होता है और इससे ignore करता है Hope इसके साथ घर जाना चाहती है पर वो आगया आगय भाग जाता है Hope और चिंटू दोनों game के machine के पास आते है चिंटू उसे अच्छी तरह से handle नहीं कर रहा होता तो Hope कहती है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए तुम इसे खराब कर दो के इन दोनों में यहाँ थोड़ा सा जगड़ा हो जाता है चिंटू उसे तुम बहुत ही छोटी हो ऐस इसा बोलता है और वह उसे कहती है तुम्हेरा face बहुत ही बड़ा है इन दोनों का जगड़ा होकर फिर Hope घर आ जाती है Hope अपने dinner table पर होती है और मैस के question solve कर रही होती है यह कहती है कि वह बहुत ही try करती हूँ पर यह question मुझसे solid नहीं होती है उसकी mother फिर उसे कहती है कि और फिर divide कर लो 2 से Hope कहती है कि मैं इसे real life situation से compare कर रही हूँ अगर मेरे पास 3 pencil और चिंटू के पास 9 pencil तो वो मुझे कभी भी उसके 3 pencil नहीं देगा वो कभी भी 6 equal नहीं होने देगा यहां में पता चलता है कि Hope बहुत intelligent है यह के भी होता है पर वो अपना baseball match देखने में बहु और कि दोनों एक ही couch में टीवी देखते देखते सो गए है यहां में दिखता है इसका मतलब है कि कभी कभी absent father हो सकता है पर at the end of the day यह अपनी family को ही importance देता है next day जब Hope को school जाना होता है तब उसके friend नीचे आते है Hope के mother को लगता है कि Hope को ले जाने के लिए आये है पर उसका friend यानी जिन्टू वहाँ से अपने friend के साथ चला जाता है Hope को अपने hair सही से आज लगाने होते है इसलिए वो late हो जाती है वो केसे अपने hair band देने के लिए बोलती है पर के भी बहुत ही busy होता है तो जली-जली से कर जाती है याँ बारिश आने लग जाती है तो क्रीम उसके पीछे भागती है और उससे चाता देती है Hope upset होती है तो उसकी mother अब उससे कहती है कि कल में तुम्हें अच्छे से ready कर दूंगी क्रीम कहती है क्या मैं तुम्हारे साथ school तक आ सकती हो Hope कहती है कि नहीं यहाँ से मैं भागती चली जाओंगे वह भी नाराज होती है क्रीम उसके लिए concern होती है और उससे कहती है कि जो छोटा सा road है वहाँ से तुम मचाओ तुम्हें एक बड़े से road चले जाना है जहां बहुत सारे लोग होंगे फिर हमें दीखता है कि अपने काम में busy हो जाता है क्रीम अपने बहुती डर रही होती है जब movie स्टार्ट हुए थी तब हमें दिखा था कि hope एक kite की तरफ देख रही थी जब यह आदमी इस movie में आ चुका है तब हमें kite बरबाद हुआ दिखा है यह kite hope का freedom represent करता है और अब यह खतम हो जाने वाला है नेक सिन में हमें इसकी अमरे राद तैस इसने सो चुकी है ऐसा दिखता है और hope खुन से लटपत पड़ी हुई है इसके पास एक mobile होता है जिससे वो 911 को call कर देती है स्कुल की यह फिर पुलिस आती है एंबुलन्स आती है और उसे hospital में लेकर जाती है क्रिम को उसकी friend Skyler को call आता है उसे कह दिए स्कुल के यह incident हुआ स्काइलर थोड़ी सी concern हो जाती है जबके अपना काम कर रहा होता है तभी उसे call आता है और यह hospital से call होता है यह पहले बिल्यू नहीं कर पाता और फिर hospital में आ जाता है hope बहुत ही injured हो चुकी होती है जिस आदमे ने hope को hurt किया था उस आदमे ने उसे चाको से मार भी दिया था इसके intestine उसने फार दिये थे के को यह सब doctor बता रहे होते है वहाँ cream भी आती है यह वहाँ रोने लग जाती है यह वो देख नहीं सकती इसे वज़े से वो बाहर चली जाती है के अपने आपको समालता है और वो tough है ऐसा वो pretend कर कर वही खड़ा होता है वो doctor से पूछता है कि अ hope क्या करना पड़ेगा hope की up surgery होने वाली होती है कि फिर डिरिक 2 के पास आता है डिरिक 2 को जिस आदमी ने यह सब किया है इसके finger prints मिल चुके है बहुत सारी evidence इनको मिल चुके है डिरिक 2 उसे assure करता है कि hope के साथ इसने जो भी किया है उसे हम ढून लेंगे कि जब cream के पास आक Skyler को call आया था क्या उसे पता था क्रीम को फिर Skyler को बहुत गुस्ता आ जाता है और वो case से यह दी है कि अगर उसने कुछ भी किसी को बताया तुमें उसे मार दूंगी एक nurse operation ठेटर से आती है और के को लेकर जाती है के को doctor बताते है कि hope की जो injury है वो बहुत ही serious है इसको जो गुदा है वो हमें निकालना पड़ेगा यह कभी भी normally toilet नहीं कर पाएगी इसे हमेशा एक artificial organ के साथ ही रहना पड़ेगा के उसे कहता है कि please मेरी बेटी को बचा लो अब hope को operation हो जाता है और के और क्रीम उसे मिल सकते है क्रीम जब इसे देखती है तो रोने लग जाती है और अपनी मदर के बारे में पुछती है यह कहता है कि हम turns में आने वाले हैं और पिर जिस आदमी ने उसका rape किया था इसका description देने लग जाती है कि कहता है कि अभी तुम्हें यह करने की ज़रूत नहीं है Hope कहती है कि जिसने भी यह किया है इसको jail होनी चाहिए इसको सजा होनी चाहिए अगर मैं सो गई तो मैं भूल सकती हो इसलिए वो यह statement दे रही हुती है Nixon में हमें डिडिक्टू के पास के आया हुआ दिखता है डिडिक्टू के पास जिसने किया है उसके fingerprint से वो कौन है यह पता चल जुका है पर उसके खिलाफ यह एक warrant नहीं निकावला सकते है यह जो evidence है यह enough नहीं है कि उस पर चीड़ गया होता है डिक्टू से कहता है कि अगर तुम्हें उससे पकड़वाना है तो hope को statement देना होगा hope को statement देना है यह कि अब करीम को समझाता है करीम कहती है कि तुम्हें ऐसा कैसे कर सकते हो वो अभी अभी तो उसने experience जिया है और फिर से वो उससे remember करने के लिए बोलोगे यह उससे ना बोल रही होती है कि इसके लिए मान नहीं रहा होता यहाँ एक पुलिस होती है तो करीम को समझाने के लिए कहती है कि तुम्हें एक psychologist की जरूरत है यह जो situation यह बहुत है और hope को भी और तुम दोनों को भी इसकी जरूरत है करीम वहाँ से चली जाती है यह पुलिस फिर केको के थी है तुम घर जाओ और hope के जनरल स्विगरा लेकर आओ hope की अब जो नई therapist होने वाली होती है इसने बुच्छा होता है कि जब घर जाता है तो hope की ड्रॉइंस बुग वगरा देखता है उसे एक cartoon character कोको मॉंग यह बहुत ही अच्छा लगता है उसके लिए खिलोना वो लेकर आता है जो therapist होती है अब वो के और करीम के साथ बात करी ह वो कहती है कि अगर hope का अब हम अभी statement ले तो इसके लिए बहुत ही hard हो सकता है वो अभी psychologically unstable है यह जो भी हमें कहेगी यह coat में इतना hold नहीं करेगा यह को वारन निकलवाना ही होता है तो उसे force कर रहा होता है यह therapist कहती है दोनों parents अगर मुझे सहमत ही नहीं देंगे तो मैं न रूफ करती है कि hope अपने होशो हावाज में है उसे बहुत सारी दस्विरे दिखाती है और इसमें से उसे सिलेक करने के लिए बोलती है जिस आदमी ने उसके साथ दिक किया था hope भी उस आदमी को पैचान लेती है जब वो तेरेपीस घर जा रही होती है तो वो के और क्रीम क आने के लिए बोलती है hope ने अब statement दे दिया है तो बहुत सारे पुलिस ओफिसर जाते है और जिसने यह किया होता है उसको पकड़ लेते है केको जब यह पता चलता है तो पुलिस स्टेशन के पास भागता है वहाँ अल्रीडी बहुत सारी न्यूज रिपोर्टर्स वेकर आ कि वहाँ मीडिया पोच चुकी है वो भागता है और hope के पास आ जाता है hope को अब उन्हें shift करना पड़ता है वो एक private room में उसे लेकर जाते है जब वो जा रहे होते है तो reporter उन्हें घेर नहीं कोशिश कर दिये क्रिम उन्हें रोके रखती है और कि उसे एक private room में लेकर जाता है hope को बेड़ वर रखता है पर उसे वहाँ toilet आ जाती है कि फिर इस सब toilet को साफ करने लग जाता है उसके पेर वो पगड़ता है पर ये hope के लिए बहुत ही uncomfortable होता है जो incident उसके साथ हुआ है इसे वो याद करने लग जाती है ये पेर वेगरा मानने लग जाती है पर कि अभी सबसाब कर रहा होता है जबके hope को देखता है तो उसे पता चलता है कि hope अब क्या मैसुस कर रही है hope को उसके father का touch भी उस रेपिस के touch की तरह लग रहा था ये बहुत ही घिरोनी realization केको होती है hope रो रोकर बहुत ही डिस्टरब हो जाती है और उसके हालत और भी खराब हो जाती है केको बहुत ही दूख होता है और hope से वो दूर चला जाता है क्रीम जब reporter को रोक रही होती है तो वो उसे चक्कर आती हो और गिर जाती है और वो pregnant है ये केको पता चल चुका है क्या उसे पुछता है मुझे तुम कब बताने वाली थी क्या तुम्हें ये बच्चा नहीं च होता है तो इसी वज़े से वो वहाँ से चला जाता है hope उसे अब देख भी नहीं पा रही इसे वो बहुत ही डिस्टरब होता है केको फिर आइडे आता है hope को जो टॉय अच्छा लगता है उसी चीज का बॉलून उसके पास होता है ये पहनने की कोशिश वो करता है ये पहन क वो अपसे बात कर सकता है यह उससे लगता है यह वो ट्राइ करता है पर ही successful नहीं हो पाता है होप के जो hospital भी लोते है यह बहुत ही जादा होते है यह credit card पर यह सब पे कर रहा होता है Walter का Kate को call आता है उससे कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हें पैसों के जरूरत होगी उसे पैसे देने के लिए offer करता है कि यह लेने ही रहा होता Walter बोलता है कि मेरे पैसे तुम्हें देने के लिए क्या मुझे गिड़गिना ना पड़ेगा Walter फिर उससे पैसे देता है आज जो culprit था उसकी court में hearing होने वाली है के वहाँ जाने वाला होता है वो क्रीम को कहता है कि तुम यह ही रुख हुई तुम यहाँ से हिलोगी नहीं क्रीम को मिलने फिर उसकी friend Skyler आती है Skyler उसे confront करती हो और बोलती है कि क्या तुम्हें सचमिच में लगा था कि मुझे पता है कि यह होप ही है मैं कभी भी ऐसा नहीं कर सकती है वो फिर उसे कहती है कि मैं बहुत ही बहले तुम मिलने आनी वाली थी तुमने कहा था कि तुम मुझे मार दोगी इसलिए मैं नहीं आई क्रीम कहती है मैंने बोला था मैं कर सकती हूँ मैं करने वाली थी ऐसा नहीं था Skyler फिर उसे सहारा देती है और बोलती है कि तुम रो भी नहीं सकती तुम strong हो ऐसा तुम pretend कर रही हो फिर ये दोनों मिलकर रोने लग जाते है उसने उसके लिए खाना लाया होता है ये उसे वो फिर खिलाती है जब hearing में होता है तो इस culprit care lawyer अब अपनी गवाई दे रहे होते है वो कहता है कि मेरे client को पता भी नहीं है कि उसने किया भी है या नहीं वो बहुती drunk था और वो construction worker है तो वहाँ से वह आता जाता रहता है पीछले दिन जब वो अपने job से घर आया उसके बात से उसने क्या भी किया है वोसे कुछ भी नहीं पता है कोट में सब सबूत भी पेश किये जाते है जज कहता है कि इस case की और भी investigation होनी चाहिए इसलिए वो next date दे देता है अब हमें hospital दिखा गया है और क्रीम को cheer up करने के लिए इसके जो भी सब favorite toys है इनको पहन कर इनको पहन कर उसे cheer up करने के कोशिश की जा रही होती है यह उसके therapist का idea होता है इसमें क्रीम, Skylar और जो एक nurse थी यह भी होती है यह उसके पास जाते है और dance करने लग जाते है वाल्टर जब आता है तो क्रीम से पुछता है तुम तो इस therapist को निकल जाने के लिए बोल रही थी क्रीम उसे कहती है hope को यह help कर रही है यह इनफ है hope को cheer up करने के लिए यह सब जो costume उनने लाये होती है इनका बहुत ही बील आ जाता है अभी के लिए तो के इसे pay कर देता है पर next day pay नहीं कर पाता इसके prizes जो बुछता है तो उन्हें कहता है क्या मैं इसे install में में प्रिकर सकता हो यह जिस आदमी के costume होते है उसे बुरा लगता है वो फिर उसे एक बड़ा सा costume लेता है और उसे दे देता है वो कहता है कि हम इसे जादा use नहीं कर सकते है तुम्हें जब तक लगे तब तब तुम इसे use करो जब तुम्हारा काम खतम हो जाएगा तब तुम इसे वापस दे देना रात में therapist और क्रीम दोनों बैटे हुए होते है therapist उसे कहती है कि मेरी जो बैटी थी उसके साथ भी यह हुआ था वो जब 16 साल की हुई थी तब उसने suicide कर ली थी इस therapist से भी यह रहा नहीं गया था इसलिए उसने भी suicide करने की ट्राय की पर इससे उसका pair paralyzed हो गए वो क्रीम को कहती है कि मुझे पता है कि तुम किस सीजों से गुजर रही हो कि होप से directly अब बात नहीं कर पा रहा तो एक कौश्यों में वो बहन लेता है और फोप के पास आजाता है फोप एक acute पर लीक रही हो थी है और वैसे वो बात कर रही हो थी है उसे बात नहीं की जा रही हो थी वो उससे पुछती कि तुम्हाने friends का आगए क्यों ऑसे कहता है कि वो घर ज़े गए है करने वाली हूँ जो भी बाद में तुम से करोंगी इसके बाद में एक butterfly इस board पे रखोंगे जब यह board भर जाएगा तुम्हारा जो pain तुम मैसूस कर रही हो यह भी बहुत सारा खतम हो जाएगा तुम उसे directly बात कर सको कि therapist और hope यह दोनों बहुत सारी बाते करते हैं और अब इसका जो board है यह पूरा सा भर चुका है अब hope directly freely उससे बात कर पाती है therapist फिर hope से पुछती है कि आज date क्या है वो उसे date बता देती है therapist कहती है तुम्हारा summer break चल रहा था अब यह खतब हो जाने वाला है तुम फिर से school में जा सकती हो hope कहती है कि मैं नहीं जा सकती तेरपिस उसे पुछते है क्यों नहीं जा सकती hope कहती है कि मैं embarrassed हूँ मैं फिर से अपने friend के साथ नहीं मिल सकती उस दिन क्या हुआ वो मैरे friend को नहीं बता सकती उसे लग रहा होता है उसके friends को सब पता है कि उस दिन क्या हुआ था hope कहें जो भी सब friends होते है classmate होते है यो उसके shop पर आते है और इस shop बंद होती है तो इसके class पर उसके लिए greetings card लिखते है बहुत सारी अच्छी चीज़े इसे चीहरब करने के लिए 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 ये तेरपिस्ट उसे पुछते है कि क्या चीज़े है जो तुम मिस करती हो वो कहलती है कि मैं classroom में जाना मिस करती हूँ मेरे parents work नहीं कर सकते ये भी मुझे बहुत ही बुरा लग रहा है बहुत सारे पैसे मेरे treatment में जा रहे है ये भी गलत है इसके parallel scene में हमें देखता है कि के internet पर साच कर रहा होता है कि वो अपने बेटी से कैसे बात कर सकता है उसे बहुत ही problem अब आ रही होती है वो फिर धेरेफिस से उस दीन के बारे में बात करती है वो कहती है कि मैं वहाँ से निकल जो ऐसा मुझे लगा था पस्टीट पर कोई भी नहीं था उस आदमी को मुझे help करनी चाहिए इसा भी मुझे लगा था वो कहती है कि मुझे लगा था कि सब लोग मुझे appreciate करेंगे पर वो अब मुझे ही blame कर रहे है वो फिर कहती है कि मुझे school जाकर मेरा homework करना है जब मेरा brother या sister born होगी तो मुझे उसे पकड़ना है वो artificial organ के साथ रहती है तो इसे अब डर लग रहा होता है कि जब baby आएका तो उसे वो गंदा गर देकी उसे ये भी लगता है कि जो baby आएका वो उससे cute होगा तो उसके parent उसे ही प्यार करेंगे वो therapist से कहती ही कि कभी-कभी मुझे लगता है कि मैं आगर आग burn कर लूँगी और जब खुलूँगी तो सब ठीक हो चुका होगा पर कुछ भी कभी-कभी नहीं बदलता वो कहती ही कि कभी-कभी मुझे लगता है कि मैं इस दुनिया में आई ही क्यों हो हम parallel scenes में दिखाया जाता है कि के बहुत ही effort कर रहा है वो एक costume पैता है और हर रोज Hope से मिलने आता है Hope की जो भी situation होती है उसे देखने के लिए वो उसके room में आता है पर उसके सामने वो नहीं आता जब भी उसके सामने आता है तो costume में ही आता है अब time गुजर चुका है Hope अब घर आ सकती है Hope का बड़े भी वो hospital में ही celebrate करती है और अब उसे ये घर लेकर जाने वाले होती है Hope अब घर आने वाली है तो cream उसके लिए घर ready करती है Hope अब भी उसके father से बात नहीं कर पारी होती है तो इसी वज़े से जब उसे वो घर लेकर जा रहे होती है तो उसने एक पड़दा बनाया होता है Hope उसे देखना पाए इसलिए उसने ये किया होता है Hope जब गाड़े में होती है जिस street पे उसके साथ हास्ता हुआ था ये street उसे दिखती है वो बहुत ही uncomfortable मैसुस करने लग जाती है और वो उल्टी भी कर देती है जब वो घर पोचती है तो उसे दिखता है कि उसके friends ने उसके लिए कितने cards वोगरा लगाए है निकसीन के shop के बाहर बेटा हुँ होता है वहाँ चिंटू आता है उसे बोचता है कि क्या hope घर पर आ चुकी है कि कहता है कि तुम तो उससे के साथ नहीं खिलते थे तुम आप उससे क्यों मिलना चाते हो चिंटू कहता है कि वैसा कुछ भी नहीं था लोग कुछ भी अफ़ा पहलाते है चिंटु फिर बोलता है कि मैं पागल होने लग गया हूँ वो रोने लग जाता है वो कहता है कि अगर उस दिन में उसके साथ गया होता तो उसके साथ ही नहीं होता कि उसे पास बुलाता है उसे हग करता है और कहता है कि प्लीज मत रो उसे बहुत सारी candy हो से देता है निग्स दिन Hope को फिर स्कुल जाना होता है क्रिम को स्काइलर कॉल करती है और कहती है कि मैं Hope को स्कुल ले कर जाओंगी उसे support के आज जरूरत होगी इसलों ये करने वाले होती है ये रस्ते से जब जा रहे होते है फिर से वो वही street पर आ जाते है Hope को फिर से वो feelings ना है इसी वज़े से के ने costume पहेंग कर वहाँ खड़ा होता है उसका friend उसे हमेशा support करने के लिए वहाँ है ये ऐसा उसे support करकर जता रहा होता है कि फिर Hope के principle से भी मिलता है वो उसे कहता है कि दुम्हें ध्यान रखना है Hope किसी भी male teacher के direct contact में ना आ जाए Hope जग school जाती है तो उसे एक pack पहिन कर जाना परता है जो हमेशा आवाज करती है बच्चे ये उससे पूछ सकते है कि एखुफर idea आता है और एक pouch उसे को gift करता है इस pouch में बहुत सारे chocolate सो रख देता है इससे जब उसके friend उसके pouch के बारे में पूछेंगे तब ये आवाज उसके टॉफिस से आ रही है उसके chocolate से आ रही है ये वो बता सकती है उसे इंबेरस फिलने होना चाहिए इसलिए कि उसे इस पाउच देता है क्रीम ठेरेफिस के बार साथ होती है तो उसे अपने feelings बताती है वो कहती है कि मैं कभी कभी वीश करती हूँ जो hope के साथ हुआ है वो सभी बच्चों के साथ हो जाए इससे सब normal हो जाएगा hope को भी वो normal है ऐसा लगेगा निक्स दिन जब hope स्कूल जाना चाहती है तब चिंटू भी उसके साथ आता है hope उसे कहती है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चलना चाहती तो चिंटू कहता है मैं तुम्हारे बीची बीची चलूँगा उसे support करने के लिए उसके साथ आया होता है जब स्कूल चल रही होती है, तब कि अपना वर्क छोड़ देता है, कॉश्यूम पहन लेता है, और स्कूल के बाहर कॉश्यूम पहरकन आ जाता है, वो होब को सपोर्ट देने के लिए, या अकेली नहीं है, उसका फ्रेंड उसके साथ है, इसी वज़े से वो आया हुआ होता है या होब के फ्रेंड जब उसके उसके पाउच के बारे में पुश्ते है, तब यह बता देती है, यह इसमें टॉफी से, उसके फ्रेंड को यह चोकलेट भी देती है, यह का जो प्लान था, वो सक्सेस्फूल हो जाता है, होब जब घर जा रही होती है, तो कॉस्यूम में के भी वा होता है उसे पूरे रस्ते में सपोर्ट देने के लिए वा होता है चिंटू अब होप के साथ चल रहा है वो उससे पुछता है कि क्या यह तुमारा नया फ्रेंड है वो कहती कि हाँ यह मेरा नया फ्रेंड है चिंटू फिर उससे पुछता है कि बॉय है या गर्ल है रही थे, उन सबसे वो डर रही थी, अब उसे एक realization हो चुका है, जो friends होते हैं, ये कभी भी male female ऐसे नहीं होते हैं, ये सिर्फ friends होते हैं, कभी भी हम उन में कुछ difference नहीं कर सकते हैं, वो हमें support करने के लिए आहा है, ये उसे अब realize हो चुका है, Hope जब घर पर आती है, तो घर के पास costume में के होता है, वो फिर उसके पास जाती है, उसे बोलती है, कि क्या तुम मेरे father हो, मुझे please बताओ, मैं तुमसे बात नहीं कर रही थी, क्या इसी वज़े से तुम ये सब कर रहे हो, वो फिर अपने father के लिए care करती है, उसे कहती है कि क्रीम पूछती है कि ये क्या है, क्रीम फिर के का मास्क उतारती है, हूप उसके पास जाती है, और उसे बहुत सारा पसिना आयो होता है, वो सब वो पूछती है, कि जब अपने काम पर होता है, तब उसे डिक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् उसने एक petition जायर किये, वो कहह रहा था कि वो ड्रंग था और उसे कुछ भी याद नहीं है, वो mentally unstable भी है, ऐसा भी वो कह रहे है, Hope ने जोक testimony दी थी, तो वो बहुत ही injured थी, वो बहुत ही high medicine पर थी, तो उसकी testimony अब hold नहीं कर रही, इस culprit को अब बहुत ही कम सजा होने वाली होती है, कि फिर उसे मिलने जाता है, कि उसे पुछता है, कि जो भी तुम कह रहे हो, कह सच है, वो बोलता है कि हा, मैं जितना भी try करत पर मैं remember नहीं कर पाता, वो बोलता है कि अगर मैंने सच मुझ में एक किया है, तो मैं जेल में होना चाहता हूँ, पर मुझे सच मुझ में कुछ भी याद नहीं आ रहा, केको भी ये सब बिली होने लग जाता है, पर ये फिर उसे कहता है, क्या हम settle कर सकते है, उसे कहता है, क जब मैं जेल से निकलूँगा, तो मैं वर्क करने लग जाऊँगा, तो मैं तुम्हें पेक कर सकता हूँ, इसे सब को जयाद होता है, तो के उस पर बहुत ही चिट जाता है, के जब अपने फिर वाल्टर के साथ गाड़ी में बेटा हुआ होता है, तो उसे कहता है, कि मुझ प्लाई साथ एक एक एकसिडन्ट हुआ है, ऐसा तुम्हें स्टीट करना चाहिए, कि किसी के भी साथ हो सकता था, के इसे एगरी नहीं करता है, और कहता है कि प्लीज गाड़ी रोग दो, वो अपने फ्रेंड से भी बात नहीं करना चाता, वो अकेला ही चलने लग जाता है, जब रात होती है, तो के करिम को बताता है, कि जो कल्परिट है, वो 8-9 सालों में जेल से निकल सकता है, वो से बुछता है, कि क्या तुम्हारे पास मेरा इंशॉरंस है, करिम बोलती है, तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, तुम मेरे साथ ही रहने वाले हो, करिम बुछती है, कि वो इंशोरंस के बारे में बात कर रहोता है निक्स दिन फिर कोट चलता है इस कोट में होप को भी बुलाया जाता है होप को उसे identify करने के लिए बोला जाता है सब सबूत पेश किये जाते है पर जो culprit था उसने petition जायर किया था कि वो ड्रंक था और उसे कुछ भी याद नहीं है इसने ये किया है ये तो fix है तो इसलिए जज बोलता है कि इसे सजा तो होनी ही चाहिए पर इसने ये किया था तब वो होश में था ये हमें बता नहीं है इसी वज़े से उसे बहुत ही कम सजा सिर्फ 11 साल की सजा उसे हो जाती है कोर्ट रूम में सब लोग जो होते है ये सब बहुत ही चीर जाते है केका फ्रेंड वॉल्टर फिर खड़ा हो जाता है वो कहता है कि ये ऐसा कैसा justice है अगर वो ड्रंक था तो इससे क्या फरक पड़ता है तो फिर ड्रंक एंड ट्राइव का भी केस नहीं होना चाहिए क्रीम भी अंदर आ जाती है वो जजज से बोलती है कि सिर्फ 11 साल 11 साल के बाद होप किस एज की होगी वो फिर से उसे मिल सकता है कैसे आप ये सब होएं दे सकते हो वो वही कोट रूम में रोने लग जाती है कि ये भी रो रहा होता है पर अब ये सहन नहीं कर पा रहा वो एक चीज उठाता है और उस कल्परिट के सर पर वो मार कर वो से मार देने वाला होता है ये वो करी रहा होता है तभी होब उसा पेर पकड़ लेती है होब रोरोकर कहती है कि प्लीज हम घर चलते है उसने बहुत सारी चीज़े अपने लाइफ में लॉस्ट कर दी है वो अपने फादर को भी लूस नहीं करना चाती जब रात थी तब उसने सुना था कि उसके फादर क्या करने वाले थे इसी वज़े से अप उपने फादर को रोक ली थी है के भी रूख जाता है उसे अपने कोद में उठाता है और घर लेकर जाता है अप बहुत सारा टाइम गुजर चुका है और क्रीम की डिलीवरी भी हो चुकी है उसे एक ब्रदर होता है, अपने ब्रदर को देखकर वो बहुत खुश होती है स्कारर वॉल्डर भी वहा होते है, उसे पूछते हैं इसका नाम आप क्या रखने वाले हो के बोलता है कि मैंने होप का नाम रखा था, अब होप उसके ब्रदर का नाम रखेगी होप ने ब्रदर का नाम हैपी रखती है, यह कहते है कि हैपी का सर्ड बहुत ही बड़ा होने वाला है कीम फिर जिंटू को जिड़ाती है, वो कहती है कि जिंटू की जितना बड़ा यह नहीं होगा हमें यहाँ पता चलता है कि होप अच्छी तरह से रिकवर हो चुकी है जब होप स्कूल में होती है, तब उसे स्कूल में होना अच्छा नहीं लगता तो उस स्कूल से निकल जाती है, वो फिर हमें बोलती है कि मेरे फ्रेंस मुझे बूछेंगे कि मैं स्कूल से क्यों निकल गई थी पर वो उसे अब इतना फरक नहीं पड़ रहा वो उसे कुछ ना कुछ तो बताई देगी वो घर आती है और उसने अब बहुत सारे टॉइस बनाई होते है अपने होतो से उसने क्रेट किया थै वो हमसे कहती है कि मेरे फादर जिस तरह से काम करते है वेसा भी मैं काम कर सकती हो मुझे चीज बनाना अच्छा लगता है उसने अपने ब्रदर के लिए ये सब चीज़े बनाई होती है अपने ब्रदर के पास आकर वो उसे एक एरोपलेन देती है वो फिर हमें कहती है कि इस दुनिया में आना हमें जर्म मिलना ये एक ब्लेसिंग होती है ये मुवी याँ खतम हो जाती है पर इस मुवी का मैसेज की हम बात करेंगे जब होप हॉस्पिटल में थी और थेरीविस से बात कर रही थी उसे बहुत सारे प्रॉलम थे वो स्कूल में किसे जाएंगी उसके फ्रेंड्स को क्या बोलेगी वो स्कूल में कैचप कैसे करेगी उसके जो अपने फादर के साथ रिलेशन्शीप है वो भी बहुत ही कॉम्लिकेट हो चुकी थी वो अपने फादर से बात नहीं कर पा रही थी उसके साथ जो भी हुआ था इसकी वज़ेस उसे लग रहा था कि वो जिन्दा ही क्यों है वो इस दुनिया में उसने जन्मी क्यों लिया था इस माइनसेप में वो थी जब वो घर आयी थी उसके फ्रेंड्स ने तब उसे बहुत ही अच्छा लगता था लाइब से जुझने का उसे मोटिवेशन मिलता था उसे हमेशा से बता था कि उसके फादर ही है जो उसे सपोर्ट करे है उसके साथ यह जो सब हुआ था यह एक आदमी नहीं किया था पर हर आदमी उसी तरह से बुरा होगा जो भी लोग उससे मिलेंगे वो भी उससी तरह से बुरे होंगे ऐसा कुछ भी रिस्टिक्टर नहीं है लोग जब अच्छे होते हैं जब वो आपके फ्रेंड बन जाते हैं तो वो कभी भी आपको हर्ट नहीं कर सकते वो अब अपने लाइफ के प्रति बहुत ही positive है। वो अप चीजे बना रही थी, अपने ब्रदर के लिए उसने toys बनाए थे। उसने कहा था कि वो अपने father की तरह है, वो चीजे construct कर सकती है। उसने अपने ब्रदर को एक aeroplane gift किया था। हम जैसे movie के first में देखा था, एक kite उसका freedom रिप्रेजन करता है। और जो culprit था, उसने उसका freedom ले लिया था। उसे सज़ा दिलवाना चाती थी और उसमें वो consume हो चुकी थी। उसे अपना freedom फेसे मिल नहीं पा रहा था। जब अब बहुत सारा time गुजर चुका है, अब वो life के प्रदी positive हो चुकी है, तब उसे अपना freedom वापस मिल चुका है। उसके life में अभी प्रॉलम है, तो आप वो डटकर सापना करने वाली है। उसके father उसके साथ है, उसके family उसके साथ है, उसके friends हमेशा उसे help करेंगे। जब भी आपको life में लगता है कि कुछ भी सही नहीं होने वाला, तब आप एक step लेते हैं, और उसके पाथ जब आप अलग और एक step लेते हैं, तब life ज़रा easy हो जाती है। जिसा time बीटता जाता है, तब और भी ये सब चीज़े आसान होती जाती है। कितनी भी बूरी चीज़े आपके साथ हो, फिर भी आप इससे निकल सकते हो, एक beautiful message देकर ये movie हमें inspire करकर चली जाती है। अगर आपको भी ये movie अच्छे लगी होगी, तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा, बहुत सारी ऐसे movie में लेकर आता रहता हो, तो please मेरे चैनल को subscribe भी कर दीजे और bell notification icon भी दबा दीजेगा, हम फिर से मिलेंगे और एक नही movie के साथ, तब तक के लिए thank you, और आप अपने आप का खैल रखिये,